असलाम अलेकूम मैं हुई यासमीन हुमाखान और आज मैं अपनी किचन में बनाने जा रही हूँ बहुत ही हेल्दी और यूनिक सी रेसिपी या फिर हम कह सकते हैं बहुत ही जादे यह टेस्टी भी है हेल्दी भी है और इसके साथ साथ यह बहुत ही जल्दी बन जाती है इतन जो बैड ये होने हैं, दो डेख सकते हैं, तो यहांग बैड में भाइट लिये हैं, यहां पाँच लिये हैं, यहां लिये हैं में म manufacture सकते हैं, तका कुछ स्पण हो मताबगा थीचा पूद्ध्यूद्धा बियोस्कों को Creator cleanse, दूद का यूज करेंगे, दो अंडे लिये हैं, वन टेबल स्पून हमने शुगर ली है, शुगर को हमने पीस का पाउडर बना लिया है, ताकि इसको मेल्ट होने में असानी हो जाए, वन पींच के करीब हमने यहाँ पर सिनिमन पाउडर लिया है, और वन टी स्पून लेंगे हम वनिला एसेंस, इसके अलावा हम लेंगे एक चुटकी से भी बहुत कम सॉल्ट, और इसको फ्राइ करने के लिए हमने बटर ले लिया है, यह न्यूट्रिलाइट बटर है, तो आईए बनाना शुरू करते हैं, तो हमें एक ऐसे बरतन की जरूरत होती है, जिसमें के ब्रै आड के लिए मैंने फिर इस तरीके का बॉल ले लिया है, और इसमें अब हम अंडे तोड़ लेंगे, अब देख सकते हैं, यहां तीन जर्दी मौजूद है, तो इसमें हम डाल देंगे शुगर, और जो सिरिमन का पाउडर लिया है, वो हम इसमें एड कर देंगे, और इसमें एड कर देंगे, आधा कप से थोड़ा कम दूद, यह देखिए मैंने इतना कप दूद बचा दिया है, और यहां पर हम एड करेंगे वनिला एक्स्टेक्ट, तो यह हाफ टीस्पून के बराबर हम इसके अंदर एड करेंगे, यह देखिए, और एक पिंच हम यहा अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, यह ब्रेट बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और नाश्टे में दे सकते हैं, लंच में आप लख सकते हैं, क्योंकि बच्चों को बहुत जादा पसंद है, यह मेरे बच्चे बहुत जादा शौक से खाते हैं, इसलिए मैंने आ अप बटर को मेलड हो जाने देंगे, और अब हम इसके अंदर इसी मिक्स एंदर अपने ब्रेट को इस तरी के से लिप करेंगे और डिप करने के बाद में यह पैन पर रख देंगे और slow flame पर तकरीबन medium slow flame पर अब गैस की फ्लेम थोड़ा समय हाइय कर दूंगी medium slow flame पर इसके दोनों तरफ golden होने तक fry कर लेंगे ब्रेड टोस्ट को रखे हुए तकरीबर एक मिनट हो चुका है तो इसको हम बड़ी आहिस्ता से इस तरीके से चमस डालते हुए फ्लिप कर देंगे यह देखिए कितना बड़ी ब्रेड बनकर हमारा तयार हो चुका है एक साइड से बिल्कुल गोल्डन सा कलर आ गया है और यह करना हमारा होना चाहिए उसी तरह भी हम एक मिनट के लिए बिल्कुल हाज़की और इसी झाल कर लेंगे एक ब्रेड ऑर बना कर दिखा देते हूं मैं आपको इस तरीके से ली जिए अरामसे इस से मिंख़र में डिप कीजिए और तवे पर रख दीजिए पहले वाला टोस्ट हमारा बिल्कुल बनकर तयार हो चुका है तो इसको अब हम प्लेट में निकाल लेंगे यह देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है बहुत ही अच्छा टेक्स्टर है और खाने में तो यह बहुत ही टेस्टी होता है बच्चों को बहुत जादा पसंद आता है आप उनको लंच बॉक्स में दे सकते हैं घर में सुबा नाश्टे के साथ बना सकते हैं इनको तो इसी तरीके से हम सारे बना लेंगे और यह सबी को बहुत जादा पसंद होते हैं खासतोर से बच्चे बहुत जादा पसंद करते हैं तो आप भी अपने घर में इसे ब्रेकफास्ट के टाई में बना सकते हैं और इजी वे में बना सकते हैं आप अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो लाइक और शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा मैं फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ में तब तक अपना और अपनी फैमली का ख्याल रखियेगा अलाहाफिज